दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट मॉक्स में जरूर पूछे आज की सबसे पहली कबर बिहार में 27 जनौरी के बाद से पूर्न रूप से मौसम होगा साप तीन दिन और पड़ेगा कनकनी वालिटर जिहां बिहार में 27 जनौरी के बाद से पूर्न रूप से मौसम साप होगा मौसम बिगान केंदर की ओर से जारी पुरवानुमान के नुसार पटना सहित असपास चेतरों में हलकी बारिस होने की सम्हावना है इस दोरान बादल चाय रहेंगे वही बादल चाय रहने से दिन का मौसम साप नहीं रहेगा और नियुनतम तापमान में तोड़ी बिरदी होगी वही अधिकतम तापमान गिर सकता है इसलिए लोगों को अधिक ठंड का अनुवाव हो सकता है पुरवानुमान के नुसार अगल बच्चों को बचाने की कवायाद तेज हो गई है वर्तमान में 15 से 18 साल से कम उम्र के बच्चों को लगतार वैक्सिन लगाई जा रही है अब टिकागरन अभ्यान से 12 से 14 साल तक के बच्चों को भी सामिल किया जाएगा इन बच्चों को टिकाल लगाने का अभ्यान मार्च मे सुरू हो सकता है केंद्रिय स्वास्त मंत्राले से इसको लेकर संकित मिल गए है जिसके बाद स्वास्त विवाग ने इस आयू वर्ग की सूची बनाने की तैयारी करने जा रहा है इसके लिए जल्द ही आसा आगनवड़ी कायर करता हो और एन्यम को निर्देस जारी किया जाए सरकार से मिली मंजूरी जिह फासलों को बरबाद कर रहे नील गाए और जंगली सुवर को लोग अब मुख्या के अनुमती से ही मार सकेंगे पंचायती राज विवाग ने जल्वाई परिवर्तन परियावरान एवाम वन विवाग के इस प्रस्ताव को हरी जंडी दे दे दी है अभी जल्वाई परिवर्तन परियावरान एवाम वन विवाग के मुख्य वन प्रानी प्रतिपालग मारनी के अनुमती देने के लिए प्रादिक्रित है पंचेतिराज मंत्रे ने कहा कि खेती और बागवानी के वसलों को नुकसान पहुचाने से रोखने के लिए वन प् तार्थ की धारा चार एक सी के तहट यह अधिकार मुख्या को दिया जा रहा है अगली बड़ी ख़र बिहार में पिछले 24 गंटे में मिले 2768 नई कोरोना मरीज पटना में 424 ने मामले जहां पिछले 24 गंटे में बिहार में एक बार फिरसी कोरोना संक्रमन में कमी आई हैं करोना केसिस कम मिले थे कल की तुलना में 120 केसिज आज पटना में कम मिले हैं वहें बिहार में कुरोना की कुल एक्टिव केस अभी घटकर 17,848 हो गई है साथ यह आपको बता दे कि 22 जनुवरी को बिहार में दो लोगों की कुरोना से मौत हो भी थी अगली बड़ी कबर बिहार में ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का नियम बदला जहां बारतीवी सड़क दुरगटनाओं के बेच परिवहन विभाग ने लाइसेंस बनाने के नियमों में बदलाव कर दिया है अब जिस जिले में लालिंग लाइसेंस बनाया गया है वही से स स्थाई लाइसेंस भी बनेगा दूसरे जिले में स्थाई लाइसेंस बनाने का ओपसन खतम कर दिया है इस समद में परिवहन विवाग ने सब जिलों के जिला परिवहन अधिकारी को पत्र लिख कर सौप्टेयर में आवश्यक वेवस्ता करने का आदिस दिया है परिवहन में जाकर बिना टेस्ट दिये ही स्थाई लाइसेंस बना लेते थे इससे वाहन चालक गाड़ी चलाना नहीं सकते थे और दुरगटना गरस्त हो जाते थे अगली बड़ी कबर गंतंत्र दिवस को लेकर आलाड पर बिहार पुलीस महतपोन इमारतों बास इस्टेंड वर रेलिवी स्टेशनों की बाड़ी सुरक्षा नकसल इलाकों में हाई अलाड जिहां गंतंत्र दिवस को लेकर बिहार पुलीस आलाड पर है पुलीस की खोपया व क्याले में होने वाले मुख की समार उस्तल पर भी सुरक्षा चोक चोबन रखने का निर्दिस दिये गए हैं। सुत्रों के मुताबिक गंतंद्र दिवस पर किसी तरह की बड़ी घटना की आसंका नहीं जताई गई है। बावजूद सभी जिला पुलिस को अलर्ट पर रहने को कहा गिया है। विसे सका ने इस वाबद जिला पुलिस को जेनरल अलर्ट भी जारी किया है। 28 जनवरी को होनी थी जिसे इस्तगित करकर 9 परवारी से होने को प्रस्तावित किया गिया था। 28 जनवरी को परवारी मा में आईजित होने वाली थी आप्रेल मा में ली जाएगी जबकि के बचाव के लिए एक बेच से दूसरे बेच के बीच परयाप्त दूरी रिखी जाएगी। 25 परिचात्रियों पर एक विक्चक के अनुपात में विक्चकों की प्रतिन्युक्ति की जाएगी। एक कमरे में नियूंतम दो विक्चक रहेंगे। परिचा बहुन में जोता मोजा पानकर आने से ना किया गया है। जोता मोजा पानकर परीचा बहुन में परवीश के अनुमते नहीं दी जाएगी। इसके अलावा कदाचार मोक्त परिचा के संचलन के उद्देश से वार्सिक मैदमिक परिचा दोजरबाइस के प्रतेग परिचा केंदरों पर सिसी टीवी केमरा लगाए जाने के विवस्ता की गई है अगली बड़ी खबर बिहार में अब एक ही नंबर से बुक होगी सरकारी और प्राइबेट एम्बूलेंस किराया भी होगा फिक्स जिहां बिहार में चल रहे सबी सरकारी एवाम नीजी एम्बूलेंस को एक ही नंबर से जोडने की कोशिस तीज हो गई है सबी सरकारी नेजू एम्बिलेंस को एक नमबर 102 से होगा जिसे डाइल करने पर पीडी तक सहता पहुचेगी सड़क हादसों में हतायत की सेंक्या काम करने वा तौरित मदद करने के लिए निने लिया गया है परिवन बिवाग के निर्देश पर स्वास्त बिवाग ने इस दिसा में प्रकरिया सुरू कर दी है मार्च तक इस काम को पूरा करने का लच रखा गिया है इसके अलावा एक आपातकाली नमबर से जुडने के बाद सभी प्रावेट अम्मूलेंस का राज सर पर डेटा बेस सर जिले में स्वास बिवाग के पास रहेगा इनकी सरकारी निगरानी तो होगी ही अम्मूलेंस का किराया भी तै किया जाएगा इसके साथ राज में चल रहे सभी निजी अम्मूलेंस चालोकों को और प्रसुचित पारा मेडिकल इस्टाप अनिवार रूप से रखना होगा बड़ी कबर बिहार में अगले 48 गंडे तक खराब रहेगा मौसम पटना सहित 14 जिलों में बारिस के साथ बिजली का लड ओला गिरने के भी असार जहां मौसम विभाग ने बिहार में अगले 48 गंडे तक लड़ जारी किया है राज के कई इलाकों में गरज के साथ आकासिय बिजली गिरने और बारिस का पुरानुमान जताया है इस दोरान ओला गिरने के भी समावना है मौसम विभाग ने अगले 24 से 48 गंडे को लेकर अलग-अलग अलट जारी किया है मौसम विभाग के मताबिक अरब सगर और मंगाल के खाड़े से आ रही ठंडी हवा का सर राज में देखा जा सकता है इसे लेकर मौसम विभाग ने पाटना सहीद आने जीलों में लोगों से सावधान रहने के अपिल की है मौसम विभाग के अनुसार राज के दख्चिन पाचिम बिहार के चो जीलों अगली बड़ी कबर कोरोना के तिसरी लहर का पेक करीब आयाइटी मदरास ने कहा छे परवरी तक सबसे ज़्यदा केस होंगे किसी के संक्रमन फेलाने की दर याने आर भेलो भी गटी जिहाँ देश में कोरोना के तिसरी लहर का पेक 14 दिनों में आ जाएगा आयाइटी मदरास ने अपने स्टेडिय में यहाँ दावा किया है इसमें कहा गिया है कि कोरोना के मामले 6 परवरी तक याने दो हब्तों में चरम पर पहुच जाएंगे तिसरी लहर का मुई के कारण कोरोना के ओमिक्रोन विरियन को माना जा रहा है बिहार में सरसती पूजा पर भी कोरोना का साया घरों में पूजा जुलूस पर भी रो जहां बिहार में कोरोना पावंदी के बज़ा से इस बार सरसती पूजा का आयोजन बड़े पेमाने पर नहीं होगा डीजे नहीं बजेंगे और नहीं जिलूस निकलेगा और लोग घर पर ही पूजा करेंगे आपको बदद कि बिहार में छे फरवारी तक पाबंदी बढ़ा दी गई है डीजे और जिलूस पर भी रोक लगा दिया गिया है बड़ी कबर दो बूंदी जिन्दगे की कोरोना प्रोटोकोल के साथ बिहार में पल्स पॉलियो अभियान 27 फरवरी से प्रारम होगा राश्ट्य पल्स पॉलियो टिका करन अभियान कीते थे पूरो में 23 जनवरी 2022 निदारित की गई थी जिसे कोरोना की वज़े से बढ़ा करव 27 फरवरी 2022 कर दिया गया है राज में कोरोना के बढ़ते प्रकोब से केंद्र सरकार को बिहार की स्वास्थ बिवाग ने एक पत्र के माईदम से अवगत कराया था कि अभि पल्स पॉलियो टिका करन अभियान को चलाना जोखीम परा रहेगा और अंगी बड़े कबर ट्रेन में सफर में अब देर रात तक गपे नहीं फोन पर भी तेज सावन नहीं चला सकते हैं रेलवे ने लागू कर दी है ऐसी वेबस्ता यात्रियों के लिए यात्रा को और अधिक आरामदायक और सुखद बनाने के लिए भारते रेलवे ने नए नियमों का एक नया नियम मनाया है अब भारते रेलवे द्वारा लाओड मेजिक और लाओड फोन पर बात करने पर प्रतिबन लगाने के तयारी में है नए नियम के बाद जो यात्रे तेज आवाज में बात करते या तेज संगित बजाते हुए पकड़ जाएंगे उनके साथ सक्ति से निप्टा जाएगा इस बारे में रेलवे बोर्ड ने सभी जोनल रेलवे के नाम एक चेटी भेज़ दी है आज के लिए आपका सवाल बताएं के बिहार इंटर और मेड्रिक परिचा में सिसी टीवे केमरा लगाने का फैसला सही है या नहीं इसका जवाब आप हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं